नमस्कार, Hindi learning चैनल पर आपका स्वागत है। भारत देश को विकास के पथ पर आगे बढ़ाने के लिए हम सब आज़ादी का Amrit mahotsav मना रहे हैं। इस वर्ष मनाएंगे हर मन का उत्सव, जो कहलाएगा आज़ादी का Amrit mahotsav. तो 75 साल की उपलब्धियों को हमें पूरी दुनिया को बतलाना है, कुछ नए संकल्प भी लेने हैं और भारत को विश्व गुरु बनाना है। और भारत को विश्व गुरु बनाने के लिए सबसे पहले तो हमें उन स्वतंत्रता सेनानियों को याद करना है और अपने उन सब नागरिकों को, उन सब भारतीय नौजवानों को, उन सब भारतीय आने वाली पीढ़ी को बताना है कि आज हम अपने परिवार के साथ किस कारण सुरक्षित हैं। क्योंकि हमारी आज़ादी की सुरक्षा करना सिर्फ सैनिकों का ही काम नहीं है, बल्कि हमारे पूरे देश को ही मजबूत होना पड़ेगा। क्योंकि जिक्र अगर असली हीरो का आता है तो जुबान पर नाम इस देश के वीरों का आता है। धरती मां की ममता का चुकाया जिसने कर्ज, सिपाही था jaswant singh rawat, जो निभा गया अपना फर्ज। जी हाँ, भारत मां भी जिस जांबाज सिपाही को जन्म देकर धन्य हो गई, वो वीर सिपाही कोई और नहीं था, बल्कि गढ़वाल राइफल के rifleman jaswant singh rawat थे, जिन्हें मरणोपरांत भी महावीर चक्र से सम्मानित किया गया था। आज़ादी का Amrit mahotsav तो भारत सरकार की एक पहल है, जिसके जरिए हमारे महान स्वतंत्रता सेनानियों को याद किया जाता है। Hindi learning चैनल आज इसी उद्देश्य को पूरा करने के लिए आज़ादी के ऐसे नायक की अमर गाथा आपके सामने प्रस्तुत करने जा रहा है, जिसके बारे में आपने कभी किताबों में नहीं पढ़ा, ना ही उनके बारे में आपने सुना है। तो आइए शुरू करते हैं ऐसे जांबाज सिपाही की अमर गाथा, जिसने अपनी एक एक सांस देश के लिए गवा दी। ये अनूठी अमर गाथा आपको पसंद आए तो लाइक जरूर दीजिएगा और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों तक शेयर कीजिएगा, ताकि आपके हर एक दोस्त को इस नायक के बारे में ज़रूर पता हो। इस अनूठी अमर गाथा का नायक था jaswant singh rawat, जो 19 अगस्त 1941 को उत्तराखंड के पौड़ी गढ़वाल में जिले में पैदा हुआ था। इनके पिता का नाम था गुमान सिंह रावत, माता का लीला देवी रावत। जो इनके पिताजी थे वो मिलिट्री हाउसेज में भेड़ बकरियां पालकर डेयरी का काम करते थे, क्योंकि घर का खर्चा चलाना था, और माँ जो थी वो घर संभालती थी। घर की आर्थिक स्थिति ज़्यादा अच्छी नहीं थी, जिस वजह से ये 10वीं कक्षा तक ही पढ़ पाए थे। इनके दो छोटे भाई थे, विजय सिंह रावत और रणवीर सिंह रावत। भाइयों से बहुत प्यार करते थे ये, संगीत का बड़ा शौक था इन्हें और बैरून की ऊंची पहाड़ियों पर अक्सर गीत गुनगुनाया करते थे।
पढ़ते थे बैरून के स्थानीय गवर्नमेंट स्कूल में। 16 वर्ष की आयु में ही इन्होंने अपनी गवर्नमेंट स्कूल से शिक्षा पूरी कर ली थी। इनके घर में कोई भी फौज में नहीं था, पर ये फौज में भर्ती होना चाहते थे। क्यों? क्योंकि स्कूल से घर आते हुए आर्मी के जवानों को अक्सर देखा करते थे कि वो देश की रक्षा करते हुए किस तरह अपनी ड्यूटी पर तैनात रहते हैं। घर की स्थिति भी अच्छी नहीं थी और दिल में देश प्रेम भी ज्यादा था, तो फौज में भर्ती होने चले गए। 16 साल की उम्र में फौज में भर्ती होने तो चले गए, पर उम्र कम होने के कारण इन्हें फौज में भर्ती नहीं किया गया। 6 महीने बाद जब सेना में जाने की उम्र हो गई, तब 19 अगस्त 1960 को बतौर राइफलमैन इन्हें सेना में शामिल किया गया। ध्यान से सुनिएगा, 14 सितंबर 1961 का दिन था जब इनकी ट्रेनिंग पूरी हुई थी। एक साल बाद यानी 17 नवंबर 1962 को चीन की सेना ने Arunachal Pradesh पर कब्जा करने के उद्देश्य से हमला कर दिया। इस दौरान सेना की एक बटालियन की एक कंपनी nuranang ब्रिज की सेफ्टी के लिए तैनात की गई, जिसमें jaswant singh rawat भी शामिल थे। जी हाँ, jaswant singh rawat। अब चीनी सेना थी तो उनके पास सैनिक भी ज्यादा थे, हथियार भी ज्यादा थे। जब इन्हें बटालियन में शामिल किया गया था ना, तब जिस जगह पर ये गए थे वो जगह 14,000 फीट की ऊंचाई पर थी। क्योंकि चीनी सेना काफी मजबूत थी, बेहतर हथियार थे, तो भारतीय सेना के कई जवान उनके हाथों शहीद हो गए। चीनी सेना के पास एक मीडियम मशीन गन थी, जिसकी वजह से पुल और पलटन की सुरक्षा खतरे में पड़ गई थी। जान की सेफ्टी के लिए बाकी बची पलटन को वापस बुलाने और पोस्ट को छोड़ देने का ऑर्डर दे दिया गया। लेकिन राइफलमैन जे एस रावत जानते थे कि अगर मैंने आज इस पोस्ट को छोड़ दिया तो चीनी सेना Arunachal Pradesh पर अपना कब्जा जमा लेगी। jaswant singh rawat ने चीनी सेना के सामने खुद को आत्मसमर्पित कर दिया। यह देखकर राइफलमैन गोपाल सिंह और त्रिलोकी सिंह ने भी इनका साथ दिया। बाकी बची कंपनी वापस लौट गई। तीनों जमीन पर रेंगते हुए आगे बढ़ते रहे और मशीन गन से 10 या 15 गज की दूरी पर रहकर चीनी सैनिकों पर इन्होंने ग्रेनेड से हमला कर दिया। मशीन गन को इन्होंने अपने कब्जे में ले लिया। jaswantsingh ने बहादुरी दिखाकर आसपास के सभी बंकरों पर गोलीबारी जारी रखी।
बहत्तर घंटों तक, जी हाँ, बहत्तर घंटों तक लगातार ये जाबाज सैनिक दुश्मनों से लड़ता रहा और उगे उन्हें आगे बढ़ने से रोकता रहा। पूरी लड़ाई की दिशा एक अकेले jaswant singh rawat ने बदल कर रख दी। इनके दो साथियों को चीनी सेना ने ग्रेनेड से शहीद कर दिया। आखिर में लड़ते हुए jaswant singh rawat को भी सीने में कई गोलियां लगी, जिसके कारण वह भी शहीद हो गए। जब चीनी सैनिक और ऊंचाई पर आए तो उन्होंने देखा कि तीन दिनों तक हमारी सेना के तीन सौ सैनिकों को रोकने वाला और मारने वाला ये अकेला सैनिक था, जो जगह बदल बदल कर हम पर गोलियां चला रहा था। गुस्से में आकर चीनी सैनिकों ने jaswantsingh का सिर काट दिया और उसे चीन ले गए। फिर भारतीय सेना की बाकी कंपनियों को वहां भेजा गया, जिसकी वजह से वक्त रहते चीनी सेना का Arunachal Pradesh पर कब्जा नहीं हो पाया। और बीस नवंबर उन्नीस सौ बासठ का दिन था जब चीन ने युद्ध विराम की घोषणा कर दी। चीनी सेना ने jaswantsingh की बहादुरी को देखकर उसका सिर लौटा दिया और सम्मान में तांबे से बनी मूर्ति भेंट की। आज भी चीनी सेना के सैनिक jaswantsingh का नाम सुनते ही कांप उठते हैं। jaswantsingh की वीरता पर बहत्तर आवर्स शहीद who never dead who never died एक बॉलीवुड फिल्म बनाई भी गई दो हज़ार उन्नीस में। और आप सब जानते हैं इन्हें महावीर चक्र से भी सम्मानित किया गया है। क्या आप सब जानते हैं वहां रहने वाले जवानों का इनके बारे में क्या कहना है? जी हां, वहां रहने वाले जवानों का कहना है कि आज भी jaswantsingh की आत्मा पूर्वी सीमा की रक्षा करती है। इनकी याद में nuranang में जसवंतगढ़ नाम का एक बड़ा स्मारक बनाया गया है। यहाँ इनकी हर एक चीज को बड़ा संभाल कर रखा गया है। कहते हैं इनके जूतों पर रोज पॉलिश की जाती है और इनकी वर्दी को रोज प्रेस भी किया जाता है। पहली खाने की थाली सुबह की और रात की इनकी प्रतिमा के सामने परोसी जाती है। इनके कपड़ों पर शाम को सिलवटें पड़ी दिखाई देती हैं और जूते भी बदरंग दिखाई देते हैं। ये एक ऐसे सैनिक थे, सैनिक हैं क्योंकि ये हमारे दिलों में हैं, ये हमारी जुबान पर हैं, जिन्हें शहीद होने के बाद भी प्रमोशन मिलना शुरू हुआ था, जो कि एक राइफलमैन से एक मेजर जनरल के पद पर पहुंच चुके हैं और इनकी पूरी सैलरी आज भी इनके घर तक पहुंचाई जाती है। कभी भी किसी भी सैनिक का बलिदान बड़ा छोटा नहीं होता। आज मैंने जिस इंडियन आर्मी के शेर की अमर गाथा सुनाई है ना, ये आर्मी का शेर आज भी पूर्वी सीमा की पहरेदारी करता है। आसान नहीं है फौजी कहलाना, क्योंकि जज्बात पिघलाकर रगों में लोहा भरना पड़ता है। तो इंडियन आर्मी के इस वीर योद्धा को हमारा शत शत प्रणाम।
एक बात और कह दूं, हमारे आने वाले अच्छे कल के लिए फौजी अपना आज न्यौछावर कर देते हैं। तो शेर के पुत्र अक्सर शेर ही जाने जाते हैं, लाखों के बीच फौजी पहचाने जाते हैं। कैसा लगा आपको ये मेरा वीडियो, इसे शेयर करके, लाइक करके, कमेंट करके जरूर बताइएगा। जय हिंद, जय भारत।